हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग। आज इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं TYBMS Sem6 का IndirectTax, और IndirectTax का क्वेश्चन पेपर है 2019 नवंबर विद Solution, ये हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो आज का जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर टू ए का है। आपको ऑब्जेक्टिव चाहिए या थियोरी चाहिए क्लास, तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और साथ ही साथ ये भी बता दूं कि complete solutions, full solutions of 2023 April 2020, sorry 2019 April 2019 November के कंप्लीट सॉल्यूशंस, ठीक है, ये इसके लिंक आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ पे भी जाके रिफर कर सकते हो। चलिए आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर टू का ए पार्ट। इसमें लिखा हुआ है find out the time of supply of a goods in the following independent cases as per the provisions of CGST Act 2017। और ये आपको एट मार्क्स के लिए क्वेश्चन दिया गया है, जिसमें आप देख सकते हो यहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन है, जैसे कि सीरियल नंबर आपका हो गया, टोटल सिक्स है, डेट ऑफ रिमूवेबल है, ठीक है, डेट ऑफ इनवॉइस है और date of receipt of payment है। ठीक है, यहाँ पे ऐसा दिया हुआ है। तो टाइम ऑफ सप्लाई के बारे में यहाँ पे पूछा, आपको टाइम ऑफ सप्लाई इसमें बताना है। तो टाइम ऑफ सप्लाई किस बेसिस पे बताते हैं हम लोग, वो देखते हैं पहले। तो टाइम ऑफ सप्लाई के लिए आपको यहाँ पे देखना होता है डेट ऑफ इनवॉइस। ठीक है, तो डेट ऑफ इनवॉइस के बेसिस पे आप यहाँ पे टाइम ऑफ सप्लाई बताते हो। ठीक है, क्योंकि कैसा होता है कि अगर आपको जो डेट दिया गया है, ठीक है, डेट ऑफ रिमूवेबल और डेट ऑफ पेमेंट जो होता है, ठीक है, वो विद इन अ मंथ होता है, तो हम थर्टी डेज लेते हैं, राइट ना। मतलब एक महीने में हुआ, एक महीने का टाइम पीरियड दिया हुआ है, विद इन अ मंथ है, तो आपको थर्टी डेज लेना है। अगर उससे ज़्यादा होता है, मतलब कि अगर दो मंथ, टू मंथ्स के बिटवीन में होता है, तो सिक्सटी डेज लेना होता है। ठीक है, ये आपको टाइम दिया जाता है, डेट ऑफ इनवॉइस से देखना होता है। ठीक है, और इसमें डेट ऑफ रिमूवेबल और डेट ऑफ आपका रिसिप्टेंट, इसके बेसिस पे। तो इसका रूल क्या है बेसिकली वो देख लो। Time of the supply for goods, ठीक है, is the earlier of the following. तो पहले क्या आएगा, टाइम ऑफ रिमूवेबल और द डेट ऑफ इनवॉइस, इसमें से जो भी पहला होगा उसको हम टाइम ऑफ सप्लाई में लिखते हैं। क्लियर। तो आपको क्या क्या देखना है इसमें, टाइम ऑफ रिमूवेबल और डेट ऑफ इनवॉइस। तो इसमें से सबसे पहले क्या आता है उसके बेसिस पे आपको टाइम ऑफ सप्लाई बना देना है। देखो अभी ये क्वेश्चन ऐसे ही दिया हुआ है, तो इसमें हम कॉलम को थोड़ा सा एक्सटेंड करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे टाइम ऑफ सप्लाई। अभी कैसा है ना, इसके अंदर जो भी डेट दिया गया है सब आसपास का ही दिया गया है, यानी कि नवंबर मंथ का ही दिया हुआ है, तो इसमें हम थर्टी डेज नहीं लेंगे, हाँ ठीक है ना, सिक्सटी डेज लेंगे। क्लियर, क्योंकि वो नवंबर मंथ में ही दिया हुआ है। क्योंकि ऐसा होना चाहिए कि यहाँ पे टेंथ नवंबर दिया तो यहाँ पे क्या होना चाहिए था आपका दिसंबर होना चाहिए था, ठीक है, या जनवरी होना चाहिए था। अगर दिसंबर होता तो हम थर्टी डेज लेते, अगर यहाँ पे जनवरी होता तो हम सिक्सटी डेज लेते हैं। ठीक है, तो अभी ऐसा कुछ नहीं दिया है, तो आपको क्या करना है, सेम एज it is ऐसा फॉर्मेट बनाना है। अब इसके अंदर से डेट ऑफ रिमूवेबल और डेट ऑफ इनवॉइस, इसमें से जो सबसे पहले आएगा उसको टाइम ऑफ सप्लाई के अंदर लिखना है। ठीक है, देखो यहाँ पे क्या है, टेंथ नवंबर, यहाँ पे क्या ट्वेल्व नवंबर से है ना, तो इसमें पहला क्या आता है, तो इसमें आता है टेंथ नवंबर आता है, तो टेंथ नवंबर टू थाउजेंड सेवनटीन, तो ये हो गया इसके अंदर फर्स्ट का आंसर।
फिर फोर्थ दिसंबर या सेकेंड दिसंबर, इसमें से पहला कौन सा है? तो इसमें सेकेंड दिसंबर, तो सेकेंड दिसंबर 2017। फिर इसमें नाइन दिसंबर है, इसमें टेन दिसंबर, तो सबसे पहले क्या आता है? नाइन दिसंबर, ठीक है। और इसमें फाइव दिसंबर, इसमें फिफ्टीन, सॉरी इसमें फाइव, फाइव जनवरी है, इसमें भी फिफ्टीन जनवरी, तो सबसे पहले क्या आता है? फाइव जनवरी, है ना, क्लियर। देन इसके बाद देख सकते हो यहाँ पे टेंथ ऑफ जनवरी है और यहाँ पे नाइन्थ ऑफ जनवरी, तो सबसे पहले क्या आता है? नाइन्थ ऑफ जनवरी आता है। बस टाइम ऑफ सप्लाई में आपको ऐसे ही करना है, ठीक है। देन इसके बाद ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फैब है और यहाँ पे फिफ्थ मार्च दिया हुआ है, तो सबसे पहले क्या आता है? ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फैब। तो ये हो गया आपका टाइम ऑफ सप्लाई। बस टाइम ऑफ सप्लाई में ये देखना है जो सबसे पहले आता हो, डेट ऑफ रिमूवेबल और डेट ऑफ इनवॉइस के अंदर। तो इस बेसिस पे आपको क्या करना है, टाइम ऑफ सप्लाई को सॉल्व कर लेना है। तो ये आपको क्वेश्चन गिवन है कितना, एट मार्क्स के लिए, सिर्फ एट मार्क्स के लिए, ठीक है। बस जो आपका सोल्यूशन होगा उसके अंदर ये क्वेश्चन कॉपी करके फिर आपको ये सॉल्व करना है, ठीक है। अगर नहीं करते हो तो यहाँ पे आपको मार्क्स नहीं मिलेगा फिर। चलिए अब हम इसके बी पार्ट पे जाते हैं, क्योंकि छोटे छोटे क्वेश्चन है तो बी पार्ट पे जाते हैं अभी, ठीक है। बी पार्ट यहाँ पे देखिए, एक्चुअली है तो सात आठ मार्क्स के लिए, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन देखते रहिए। यहाँ पे हम लोग बी पार्ट देखते हैं, मतलब क्वेश्चन नंबर टू का बी पार्ट, जो कि आपका प्लेस ऑफ सप्लाई पे डिपेंड है पूरा क्वेश्चन। किस पे डिपेंड है ये? प्लेस ऑफ सप्लाई। ये वर्ड प्रॉब्लम है, वर्ड के जैसा दिया जाता है, सिर्फ आपको प्लेस ऑफ सप्लाई बताना है, बस दैट्स इट, इतना ही करना है, जो कि सात मार्क्स आपको मिल जाएगा। तो इसमें टोटल तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो स्क्रीन पे, मैं यहाँ पे क्वेश्चन दिखा रहा हूँ आपको। मिस्टर प्रशांत, एक्चुअली क्वेश्चन क्या वो देख लो पहले। Find the place of supply of goods and give explanation to your answer in the following cases. आपको यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी देना है साथ साथ में। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, first question, mister Prashant Agre from Chennai supply goods to M S Indian Airlines of Chennai flying between Delhi to Mumbai. The goods are loaded in the aircraft in the Delhi. ठीक है, तो क्वेश्चन क्या था, एक सब लोग समझ गए होंगे, एक बार फिर से रीड करके फिर से समझते हैं। मिस्टर प्रशांत जो अग्रे है, ठीक है, मिस्टर प्रशांत अग्रे उनका नाम है पूरा, और ये फ्रॉम चेन्नई से सप्लाई गुड्स कर रहे हैं, ठीक है, किसको करते हैं, M S Indian airlines companies को, ठीक है। और जो आपकी जो फ्लाइट या एयरलाइंस है, ठीक है, वो चेन्नई, आ, क्या लिखा हुआ है, Chennai flying between Delhi to Mumbai. तो चेन्नई की है, लेकिन वो ट्रैवलिंग कहाँ से करेंगी, फ्लाइंग कहाँ से करेगी, दिल्ली से Mumbai, Delhi to Mumbai, Delhi to Mumbai. The goods are loaded in the aircraft in Delhi. तो गुड्स को जो लोड किया हुआ है वो कहाँ पे किया गया है, दिल्ली में। तो यहाँ पे अपना प्लेस ऑफ सप्लाई क्या बनेगा, दिल्ली, ठीक है, जहाँ पे हम लोड करते हैं, ठीक है, वहाँ से आपका क्या होता है, प्लेस ऑफ सप्लाई स्टार्ट हो जाता है। तो इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें हम लोग लिखते हैं प्लेस ऑफ सप्लाई, आपको ऐसा पूरा लिखना होगा, प्लेस ऑफ सप्लाई, इसका आंसर क्या आएगा, दिल्ली, ठीक है।
दिल्ली हो गया। इसका आपको एक्सप्लेनेशन भी देना है, तो एक्सप्लेनेशन में क्या दे सकते हो आप लोग, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि गुड्स सप्लाइड, ठीक है, goods supply on a vessel, जिसको हम लोग वेसल बोलते हैं, शिप हो गया, कार्गो हो गया या एयरक्राफ्ट हो गया, तो ये सब क्या होते हैं अपने वेसल होते हैं, ठीक है, या उसको कन्वीनियंस भी बोलते हैं हम लोग, वेसल। तो इसमें पीओएस यानी कि place of supply will be, ठीक है, will be the place, will be the place where goods are loaded, where goods are loaded, ठीक है, जहाँ से गुड्स लोड करते हैं वहाँ से क्या बन जाता है आपका प्लेस ऑफ सप्लाई बन जाता है, ठीक है। फाइव प्लस की जो फर्स्ट क्वेश्चन था ये आपको समझ में आ गया। अब इसका सेकंड क्वेश्चन चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हो, mister Raj of Pune place an order. देखो मिस्टर राज क्या कर रहा है यहाँ पे ऑर्डर प्लेस कर रहा है, क्लियर। फिर to Ramakant of Mumbai for delivery of certain goods, mister Raj direct mister Ramakant to deliver the goods to Anand of Indore, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, बेसिकली बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन दिया हुआ है कि जो मिस्टर राज है वो पुणे में है और उसने प्लेस एन ऑर्डर किया हुआ है मुंबई में रमाकांत के पास, ठीक है। और रमाकांत क्या कर रहा है, अपना डिलीवर गुड्स कर रहा है, किसके किसके थ्रू कर रहा है, ये आनंद के थ्रू कर रहा है, ठीक है। किसके थ्रू कर रहा है, यहाँ पे आनंद के थ्रू कर रहा है। देखिए आनंद कहाँ पे, इंदौर में है, रमाकांत कहाँ है, मुंबई में, और राज कहाँ है, यहाँ पे पुणे में। तो इसमें एक होता है रिसिपिएंट होता है, एक सप्लायर्स होता है, ठीक है। और राज क्या करता है, प्लेस एंड ऑर्डर कर रहा है। तो प्लेस एंड ऑर्डर किया मतलब मैंने, अगर मैं पुणे में हूँ और मैं ऑर्डर देता हूँ सामने वाले को, तो मुझे गुड्स कहाँ पे मिलेगा, ऑब्वियसली पुणे में ही मिलेगा ना, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे पुणे क्या हो जाएगा मेरा, आ, यहाँ पे प्लेस ऑफ सप्लाई बन जाएगा, ठीक है। तो इसका हम लोग रीज़न भी लिखेंगे। तो पहले लिखते हैं यहाँ पे प्लेस ऑफ सप्लाई, मैं यहाँ पे शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आप लोग पूरा लिखना। प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा, पुणे, ठीक है, पुणे में जाएगा ये। अब इसका रीज़न लिखते हैं, रीज़न मैं आगे से लिखता हूँ, ठीक है। यहाँ पे the the supplier the supplier deliver delivers goods to a recipient, ये अपना आंसर है यहाँ पे, ठीक है, टू रिसिपिएंट, रिसिपिएंट और any other person on the on the directions of the directions of third person, ठीक है। यहाँ पे टोटल थ्री पार्टीज है, तो third person. P O S will be the place the place where P O S will be the place where where of the third person, where of the third person. तो ये कहाँ पे जाएगा, थर्ड पार्टी के पास जाएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे थर्ड पार्टी कौन बन गया, मिस्टर राज बन गया, जो कि पुणे में है, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टू का बी पार्ट कंप्लीट, मतलब इसका दो पार्ट। अभी थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। मिस्टर प्रकाश ऑफ नासिक, ठीक है, Maharashtra, sell five motor vehicle to mister Pankaj of Pune Maharashtra for delivery at mister Pankaj place of business in Pune. तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक तो प्रकाश है जो नासिक महाराष्ट्र में, जिसने फाइव मोटर व्हीकल सेल किया हुआ है मिस्टर पंकज को, जो पुणे में है, ठीक है, महाराष्ट्र में। फॉर डिलीवरी के लिए इन्होंने क्या किया हुआ है, इनके बिजनेस के अकॉर्डिंग, ठीक है, इनके अकॉर्डिंग मतलब जो मिस्टर पंकज है उसके अकॉर्डिंग इन्होंने डिलीवरी कहाँ किया हुआ है, पुणे में, ठीक है। तो अभी आपको प्लेस ऑफ सप्लाई बताना है कहाँ पे जाएगा। तो ऑब्वियसली जहाँ पे मैं डिलीवरी करूँगा वहाँ पे क्या बन जाएगा, प्लेस ऑफ सप्लाई। तो प्लेस ऑफ सप्लाई क्या बन गया मेरा, पुणे, ठीक है, समझ रहे हो यहाँ पे। तो यहाँ पे भी इसका आंसर आ गया पुणे। अब इसका रीजन भी पूछा है तो रीजन लिखना पड़ेगा। यहाँ पे लिखते हैं सप्लाई इन्वॉल्व, ठीक है, involve movement of movement of goods, ठीक है। POS will be the the place where the place where the delivery terminate, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर टू का बी भी कंप्लीट क्लास। तो I hope कि ये जो प्लेस ऑफ सप्लाई का क्वेश्चन था ये आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से सॉल्व करना चाहिए, ठीक है। अभी चलिए, अभी हम इसी पे हम क्या करते हैं, अभी क्वेश्चन नंबर टू का, ठीक है, जो ऑप्शनल क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पी और क्यू, ठीक है, इसको भी हम देखते हैं क्लास। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। तो हम अभी यहाँ पे स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टू का पी। ओके क्लास, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टू का बी पार्ट, पी पार्ट, ठीक है, जो ऑप्शनल क्वेश्चन है, ठीक है, आप कोई भी एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है आपको। तो यहाँ पे देख सकते हो क्वेश्चन क्या है बेसिकली कि लिखा हुआ है determine the time of supply of a service in the following independent cases. तो यहाँ पे आपको केसेस दिया हुआ है जिसमें डेट ऑफ प्रोविजन दिया हुआ है, ठीक है, और डेट ऑफ इनवॉइस है, date of recipient of a payment दिया हुआ है, ठीक है। बस इसमें आपको टाइम ऑफ सप्लाई बताना है। तो टाइम ऑफ सप्लाई के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देख सकते हो सब आपको थर्टी डेज के अकॉर्डिंग ही दिया गया है, ठीक है। तो हम इसमें क्या करेंगे, थर्टी डेज ऐड कर देंगे। तो विद इन द सप्लाई है तो हम क्या करेंगे, इसमें थर्टी डेज ऐड कर देंगे क्लास, ठीक है। तो फर्स्ट जो आएगा इसमें आएगा थर्टी डेज, ये थर्टी डेज इसके अंदर हम ऐड कर देंगे और लिखेंगे thirty days from the invoice, ठीक है, from the date of provision, thirty days from the date of provisions, date of provisions, ठीक है। पहले ये निकालेंगे हम लोग, तो मतलब इसमें आपको थर्टी डेज ऐड करते जाना है क्लास। फिफ्टीन यहाँ पे दिया हुआ फिफ्टीन नवंबर है, तो इसमें थर्टी डेज ऐड कर दो तो फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। फिर सेम है एटीन है तो एटीन ऑफ दिसंबर हो गया यहाँ पे। फिर ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर है तो ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर हो गया यहाँ पे। फिर ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर है यहाँ पे, ठीक है, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर। तो अगर इसमें थर्टी डेज आएंगे तो इसमें आएगा twenty one, twenty one January two thousand seventeen, sorry eighteen हो जाएगा अभी यहाँ पे, क्लियर। देखो क्योंकि दिसंबर में थर्टी फर्स्ट आता है इसलिए एक दिन कम हो जाएगा। अब यहाँ पे twenty fifth of December two thousand seventeen है, अगर जनवरी में जाएंगे तो twenty fourth of January two thousand eighteen हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ट्वेल्थ ऑफ जैन दिया हुआ है तो इसमें इलेवेंथ ऑफ फैब हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जनवरी में भी थर्टी फर्स्ट होता है इसलिए एक दिन यहाँ पे भी कम हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखना है कि आप क्या टाइम लिमिट, जो आपको टाइम लिमिट दिया गया है उसके विथिन में आ रहे हो या नहीं आ रहे हो, ठीक है। पहले हम लोग ये नहीं देखेंगे इसमें, मतलब इसमें देखेंगे क्या, टाइम लिमिट देखेंगे, टाइम लिमिट, ठीक है। टाइम लिमिट है तो येस करेंगे, टाइम लिमिट नहीं है तो नो करेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग टाइम ऑफ सप्लाई निकालेंगे। यहाँ पे क्या निकालेंगे, टाइम ऑफ सप्लाई, ठीक है। अब ये टाइम ऑफ सप्लाई में भी हम लोग दो पार्ट बनाते हैं। टाइम ऑफ सप्लाई अगर नो है तो इधर लिखना है, अगर ऐसे तो यहाँ पे लिखना है, ठीक है। मतलब जो आपको टाइम दिया गया है पेमेंट का, क्या उस टाइम लिमिट के विथिन में आ रहा है या नहीं आ रहा है। चलिए इसके पहले मैं आपको कुछ रूल समझा देता हूँ जो कि आपको ईजी होगा समझने में। Time of the supply of a service in the normal cases, ठीक है। The time of supply shall be the earliest of the following date, ठीक है। If the invoice is issue within the time as per the section thirty one, ठीक है, that is mean thirty days from the date of provisions of service. जैसे मैंने बताया date of provisions of service से इधर पे थर्टी डेज हो गया ये। फिर डेट ऑफ, ठीक है, date of receipt of a payment whichever is earliest, ठीक है, तो ये है, ठीक है। इसमें से देखना है कि विच ऑफ द अर्लियर कौन सा है, ठीक है, इसमें से पहला कौन सा है। और फिर सेकंड कंडीशन इसमें लिखा है if the invoice is not issued as per the section thirty one the date of provision of service और date of receipt of the payment, ठीक है, विच एवर इज अर्लीस्ट, ठीक है। तो date of provision of service ये और date of receipt of a payment ये वाला, ठीक है, इसमें से जो अर्लीस्ट रहेगा वो लिखना है। मतलब अगर नो हुआ तो उसमें आपको ए एंड सी कंडीशन देना होगा, मतलब ए एंड सी मतलब सपोज करो कि ये वाला पार्ट ये और ये, ठीक है, ये ए हो गया अपना, ये बी हो गया अपना, ठीक है, सही, इसको सी ले लो, ये सी, ये बी हो गया, ठीक है, और ये सी हो गया, ठीक है। तो इसमें से अगर नो है अपने पास तो इसमें क्या आएगा, ए और सी आएगा, ठीक है। अगर इसमें है तो ए और बी आएगा, ठीक। तो आपको इस तरीके से, सॉरी इसमें बी नहीं आएगा, मतलब ए नहीं आएगा, बी और सी आएगा, ये दो पार्ट आएगा। तो फर्स्ट वन देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो फिफ्टीन, फिफ्टीन दिसंबर दिया हुआ है, ठीक है। तो ये फिफ्टीन दिसंबर किसके अकॉर्डिंग देखना है आपको, यहाँ पे थर्टी डेज के अकॉर्डिंग देखना है ना। तो इसमें देखो ये, ये अगर थर्टी डेज में आता है तो, तो ये डेट ऑफ इनवॉइस के अकॉर्डिंग देखना है। तो यहाँ पे इलेवन से लेके फिफ्टीन है तो ये आता है विथ इन, तो विथ इन आता है तो इसको येस करेंगे, ठीक है। ट्वेंटी से लेके एटीन है तो इसको नो करते हैं क्लास, ठीक है। फिर इसके बाद ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी फिफ्थ है तो ये भी नो हो गया, ठीक है। यहाँ पे फिर नेक्स्ट यहाँ पे देखो फिफ्टीन से लेके ट्वेंटी वन है तो ये येस हो गया। फिर ट्वेंटी एट से ट्वेंटी फोर है यहाँ पे, ठीक है, ट्वेंटी एट से लेके ट्वेंटी फोर तो ये नो हो जाएगा। फिर फिफ्टीन से लेके इलेवन है तो ये भी येस हो गया, ठीक है। तो अब इसमें नो, नो है उसके अकॉर्डिंग देखेंगे, सब में से देखना है आपको, ठीक है, सब में से। अब इसमें क्या बताया था मैं, नो के लिए ए सी, तो ए और सी देखो इसमें से फिफ्टीन और फोर्टीन, ठीक है, फिफ्टीन एंड फोर्टीन, बट इसके अंदर क्या करना है आपको, आ, नहीं आएगा फिफ्टीन से फोर्टीन, ए सी नो है ना, तो इधर एस है तो इसमें कुछ नहीं आएगा। एस में देखो क्या बी सी, बी सी में देखो यहाँ पे बी सी, तो इसमें क्या आएगा, ये सबसे अर्लीस्ट कौन सा है, इलेवन, इलेवन टू थाउजेंड सेवनटीन, ठीक है। फिर नो है तो अपना ए सी देखना है, तो इसमें अर्लियर क्या सेवनटीन, तो सेवनटीन इलेवन टू थाउजेंड सेवनटीन, ठीक है। फिर नो है क्लास, ठीक है, तो नो है मतलब ए और सी में देखो ट्वेंटी फाइव और twenty six, twenty five, twenty five eleven two thousand seventeen. फिर एस है तो बी और सी देखो इसमें, तो इसमें क्या है, सबसे पहला क्या आता है इसमें ट्वेंटी वन दिसंबर आता है, तो ट्वेंटी वन दिसंबर लिखेंगे यहाँ पे, ट्वेंटी वन दिसंबर, ठीक है। फिर नो है तो मतलब ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर और ट्वेंटी सिक्स दिसंबर, तो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर देखेंगे इसमें, ठीक है। फिर ये है लास्ट में, तो बी सी देखना है यहाँ पे, तो फिफ्टीन और ट्वेंटी टू, तो फिफ्टीन पहला आएगा इसमें, फिफ्टीन जैन टू थाउजेंड एटीन, ठीक है। तो ये हो गया आपका टाइम ऑफ सप्लाई, ठीक है। तो इस बेसिस पे आपको ये सम को कंप्लीट करना था। आई प्लस की जो कॉन्सेप्ट है ये आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से इसको सॉल्व करना चाहिए। एक सेकंड क्लास, यहाँ पे एक्चुअली देखो जो एस था वो अपने को इस कॉलम में लिखना था, तो यहाँ पे आएगा ये ट्वेंटी वन दिसंबर वाला, ट्वेंटी वन दिसंबर टू थाउजेंड सेवनटीन, ठीक है, ये का आएगा। और ये फिफ्टीन वाला, फिफ्टीन जैन टू थाउजेंड एटीन, तो फिफ्टीन जैन टू थाउजेंड एटीन।
तो ये अपना सम अभी कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो आई क्लास की ये जो क्वेश्चन नंबर टू का पी पार्ट था ये आपको समझ में आ गया। अब हम मूव ऑन करेंगे क्वेश्चन नंबर टू के क्यू पार्ट पे, जो कि ये क्वेश्चन नंबर टू का लास्ट क्वेश्चन होगा, जो कि ये ऑप्शनल है, ठीक है। इसके पहले वाला क्वेश्चन जो था ए बी वो भी अटेम्प्ट कर सकते हो, या तो पी क्यू भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो। चलिए अभी हम मूव ऑन करते हैं लास्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टू के क्यू पार्ट पे। ओके क्लास, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टू का क्यू क्वेश्चन देख लेते हैं, देन इसके बाद इसका Solution देखते हैं क्या एग्जैक्ट। तो क्वेश्चन गिवन है कि M S Amol chemical enter enter into the contact with the M S Simran industries to supply of goods worth rupees three lakh forty seven thousand, ठीक है। It was agree that any additional expenses incurred to complete to complete the sales will will also be include the contract value. M S Simran Industries following expenses to complete the sales. Insurance charges given है इसमें टू थाउजेंड टू हंड्रेड का, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस गिवन है रुपीज़ वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का, पैकेजिंग चार्जेस गिवन है वन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी का, एंड टेस्टिंग चार्जेस गिवन है one thousand one seventy, and next one given है इंस्पेक्शन इंस्पेक्शन चार्जेस गिवन है टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का, लोडिंग चार्जेस गिवन है एट हंड्रेड का, राइट। और M S Simran industry receive subsidy of rupees ten thousand from the Sawant manufacture associations per transactions. Calculate the value of supply. तो यहाँ पे आपको कैलकुलेट क्या करना है, वैल्यू ऑफ सप्लाई, ठीक है। तो चलिए पहले इसका एक फॉर्मेट समझ लेते हैं। ऊपर लिखते हैं हम लोग computation computations of value of supply, ठीक है। ये आपको फाइंड आउट करना है, ये स्टेटमेंट है, ठीक है। तो सप्लाई, तो इसमें हम दो कॉलम बना लेते हैं, एक पर्टिकुलर दूसरा अमाउंट के लिए, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं पर्टिकुलर और यहाँ पे अमाउंट आ जाएगा, ठीक है। अब वैल्यू ऑफ सप्लाई में क्या क्या आएगा वो दिखते हैं। जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट जो गिवन था कि वैल्यू ऑफ गुड्स किया गया है, इसमें आपको क्या गिवन है, कंपनी का नाम M S Amol chemical limited है ये, ठीक है। इसने क्या किया, एम एस सिमरन इंडस्ट्रीज के साथ यहाँ पे कॉन्टैक्ट साइन किया हुआ है, जिसमें ये वैल्यू ऑफ गुड्स सप्लाई कर रहा है three lakh forty seven thousand का। तो ये मिल गया वैल्यू ऑफ सप्लाई का first part three lakh forty seven thousand. And then other जितने भी एक्सपेंसेस हैं सब आपके सेल्स में इंक्लूड होंगे। तो क्या क्या इंक्लूड होंगे इसमें, देखो इसमें आपको दिया हुआ है, ये सब प्लस करके लिखेंगे फिर, plus insurance charges, insurance charges, ठीक है। फिर इसमें सेकंड क्या गिवन है, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस भी गिवन है, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस लिखेंगे यहाँ पे। एंड देन फिर प्लस करते हैं इसमें हम लोग पैकेजिंग चार्जेस, एंड then फिर प्लस करेंगे हम टेस्टिंग चार्जेस, ठीक है। और क्या गिवन है, इंस्पेक्शन चार्जेस भी गिवन है। तो जो जो आपको गिवन है सब लिख देना है, ये सब आपके एक्सपेंसेस इंकर्ड होंगे। इंस्पेक्शन, सॉरी इंस्पेक्शन चार्जेस, ठीक है। फिर लोडिंग चार्जेस भी गिवन है, loading charges. And next one subsidiary यहाँ पे गिवन है, जो कि इसको मिलेगा टेन थाउजेंड पर ट्रांजेक्शन, ठीक है, राइट ना। और ये किसके थ्रू मिलेगा, सावंत मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो सब्सिडरी भी लिखेंगे हम लोग, ठीक है, ओके। तो इसके अमाउंट देखते हैं अभी। तो इसमें इंश्योरेंस चार्जेस है टू थाउजेंड टू हंड्रेड का, फिर वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस है, वन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी का पैकेजिंग चार्जेस है, टेस्टिंग कितना है वन वन सेवन जीरो यानी कि one thousand one hundred seventy, inspection charges कितने हैं टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का, लोडिंग चार्जेस है एट हंड्रेड का, और टेन थाउजेंड आपका सब्सिडरी, ठीक है। अब हम इसका क्या कहते हैं, टोटल कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं टोटल। टोटल में क्या आएगा, वैल्यू ऑफ सप्लाई, ठीक है, ये अपने को फाइंड आउट करना है, ठीक है। सबको अभी ऐड कर देंगे क्लास। तो three lakh forty seven thousand में ये सब आपको ऐड कर देना, कैलसी यूज़ कर सकते हो। तो अमाउंट आएगा three lakh sixty seven thousand twenty, ठीक है। तो अपने को मिल गया वैल्यू ऑफ सप्लाई। तो इतना आपको करना है क्वेश्चन नंबर सेकंड के क्यू पार्ट पे, जो कि सेवन मार्क्स का ये क्वेश्चन है। आई क्लास ये जो पूरा क्वेश्चन था ये आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से आपको ये सॉल्व करना है। अब हम मूव ऑन करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री के A B C D part पे, ठीक है। तब तक के लिए बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इसी तरीके के अपकमिंग वीडियो के अपडेट मिलते रहेंगे। और आपको जो पेपर्स है उसके पूरे Solution चाहिए तो उसके भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हुए हैं, ठीक है, आप उधर पे जाके इसको रिफर कर सकते हो। Thank you for watching.